मंच पर उपस्थित हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय राजनाथ सिंह जी, दिल्ली प्रदेश के हमारे नेता जिनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया, श्री हर्षवर्धन जी, गंगा प्रकोष्ठ की राष्ट्रीय संयोजक श्रीमती अनीता सिंह जी, इस कार्यक्रम के आयोजक एवं संयोजक गंगा प्रकोष्ठ के हमारे राष्ट्रीय कोर ग्रुप के सदस्य श्री बेगराज खटाणा जी, यहाँ पर उपस्थित सभी सम्माननीय अतिथि वृंद, उपस्थित मीडिया के बंधुओं, माताओं, बहनों एवं भाइयों। जैसे गंगा जी पर संकट है, हमारे इस कार्यक्रम पर भी बहुत संकट मंडराया। पहले हमारा ये कार्यक्रम यहाँ नहीं था, उन्नाव में था, गंगा किनारे। जब राजनाथ जी से संपर्क हुआ तो ये समय बड़ा कठिन है, ये लोकसभा चुनाव की आहट का समय है। तो स्थितियाँ ये बनी कि कार्यक्रम को उन्नाव से दिल्ली पर शिफ्ट किया गया, ताल कटोरा स्टेडियम में तय हुआ। फिर पता लगा अभी तीन दिन पहले कि ताल कटोरा स्टेडियम का एसी खराब है। तो मुझे ये अंदाज नहीं हो पा रहा था कि खराब जब एसी होता है तो लोग उसमें रह पाते हैं कि नहीं, मतलब बैठ सकते हैं कि नहीं, क्योंकि कई बार एसी खराब हो तो सर्दी में तब भी लोग बैठ जाते हैं। तो पता लगा कि उसमें ताज़ी हवा नहीं जाएगी तो पंद्रह बीस मिनट के बाद अगर ज़्यादा लोग होंगे तो घबराहट हो सकती है। फिर अंत में फिक्की का तय हुआ अभी तीसरे तीन दिन पहले, और हम यहाँ पर उपस्थित हुए। राजनाथ जी आए, उन्होंने हमारे निमंत्रण को स्वीकार किया। फिर मैंने हर्षवर्धन जी से तो कल ही रात को संपर्क किया कि आप हमारे विशिष्ट अतिथि हैं, आप भी आ जाइएगा। राजनाथ जी गंगा के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते तो जितना करना है वो करते ही हैं, और वैसे भी राजनीतिक जीवन में उनने गंगा के दर्शन को व्यक्त किया है। वो मुख्यमंत्री भी रहे हैं, केंद्र में मंत्री भी रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर कभी भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लग सका है। उनका स्वयं का जीवन भी गंगा जल के समान है। और आपको याद रहे, जो सबसे अच्छा कुंभ माना गया इलाहाबाद का, वो उसी समय का माना गया जब राजनाथ जी मुख्यमंत्री थे। बहुत सुंदर कुंभ हुआ था त्रिवेणी का। और इसलिए ऐसे बेदाग छवि की राजनीति करने वाले व्यक्ति ही गंगा के बारे में कोई बात कहेंगे तो वह प्रामाणिक होगी। इसी प्रकार से हर्षवर्धन जी की विशेषता ही उनकी उज्जवल छवि और उनका उज्जवल चरित्र है। तो हमने हर्षवर्धन जी को भी कहा कि आप भी आइए। मैं आप लोगों के बीच में इतना बोल चुकी हूँ गंगा जी के बारे में कि ज़्यादा कुछ बोलने से कोई आपका और मन ठीक हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि आज का कार्यक्रम इसी निमित्त के से आयोजित हुआ है कि मेरी इच्छा है कि राजनाथ जी की तरफ से गंगा के बारे में भारतीय जनता पार्टी सरकार में आएगी तो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार का क्या दृष्टिकोण रहेगा, इस पे गंगा के बारे में कोई बात सामने आ जाए। हमारी इच्छा तो थी कि वो गंगा के किनारे इस बात को कहें, वो नहीं योग बन पाया तो अब यहाँ का फिक्की का ही अचानक योग बना तो यहाँ पर वो इस बात को व्यक्त करें। क्योंकि जब मैं भारतीय जनता पार्टी में आई तो गंगा ही कारण बनी। गंगा का आंदोलन था, मैं आंदोलनरत थी, मुझे बुलाया गया, सबने बुलाया, मैंने चिट्ठी लिखी गंगा जी के लिए, तो सबने मुझे बुलाया, अनशन से उठवाया गया मुझे, मेरी एक बात मान भी ली गई उत्तराखंड में। उसके बाद जब मैं नितिन जी के यहाँ आके बैठी तो वहाँ राजनाथ जी थे और रामलाल जी थे, वहाँ मुझे भाजपा में आने के लिए आमंत्रित किया गया, तब भी गंगा की बात आई। और उस समय पर राजनाथ जी ने मुझे जो बात कही कि गंगा अभी तक, राजनाथ जी ने कहा कि गंगा सेल का प्रभार राजनाथ जी के पास था, तो उन्होंने कहा कि आज के बाद से गंगा आपकी हो गई और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप काम करिए गंगा में। और इस तरह से गंगा में काम चालू हुआ। जो जो कार्यक्रम अभी तक हुए हैं वो आपको सारे पता हैं। गंगा यात्रा हुई है, मानव दीवार बनी है और इसके बाद में गंगा का वैज्ञानिकों का अधिवेशन हुआ है। और अभी इस बीच में जो कुंभ हुआ उसमें लोगों को स्वच्छ जल गंगा जी का पीने के लिए मिले, इसके लिए भी हमारे गंगा अभियान का विशेष प्रयास रहा और इसलिए स्वच्छ जल गंगा जी का मिला पीने के लिए और स्नान करने के लिए। और अभी भी गंगा जी को लेकर के कानपुर में डेरा कल से डलने वाला है गंगा समग्र अभियान का, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रदूषित गंगा यदि कहीं हुई है तो वो कानपुर में हुई है। कानपुर गंगा जी की सारी तकलीफों का पैकेज है। अगर आपको देखना हो कि गंगा किस किस चुनौती का सामना कर रही है तो वो कानपुर में जाकर के देख लीजिए। इसलिए हमने माना है कि जिस दिन कानपुर की गंगा जी का जल हम बिना डरे पी लेंगे, उस दिन हम मान जाएँगे कि हमारा काम पूरा हो गया है, क्योंकि कानपुर के गंगा का पानी जानवर भी नहीं पी पाए, ऐसी स्थिति हमने कानपुर की गंगा जी की बना दी है। और इसलिए वहाँ डेरा डलने से पहले मेरी बहुत, मेरी मनोकामना थी कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष के मुंह से इसके बारे में कुछ निकले गंगा के विषय में, क्योंकि जब भी अधिवेशन होता है, राष्ट्रीय अधिवेशन, तो विशेष रूप से मेरे को अलग समय अलॉट करते हैं राजनाथ जी गंगा के विषय पे बोलने के लिए। अभी जो अधिवेशन हो गया रामलीला में, उसमें भी अलग से समय अलॉट हुआ गंगा का विषय रखने के लिए पूरे राष्ट्रीय परिषद के सामने। और जब भी मैं राजनाथ जी से पूछती हूँ कि गंगा को लेकर के आपका क्या व्यू है, आपकी क्या धारणा है, तो वो हमेशा मुझे बोलते हैं कि मैं तो सीधे सीधे एक बात मानता हूँ कि गंगा बचेगी तो देश बचेगा, और अगर गंगा नहीं बचेगी तो देश भी नहीं बचेगा। और इसमें ही वो सारी बात जो भारतीय जनता पार्टी का दृष्टिकोण गंगा के बारे में हो सकता है वो हमारे सामने स्पष्ट हो जाता है। दूसरी बात मैं ये भी कहना चाहूँगी, मुझे कहने में भी संकोच होगा राजनाथ जी के सामने, क्योंकि मैं उनके साथ इतनी अभिन्न हूँ कि उनके सामने जैसे छोटी बहनें बड़े भाइयों के सामने ये नहीं कह पाती कि बड़ा भाई हमारे लिए क्या करता है। आप आश्चर्य करेंगे, मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी के किसी भी दूसरे नेता को वो छूट होगी जो मुझे है। मैं गंगा को लेके कोई भी कार्यक्रम करूं, पूरी पार्टी उसका सहयोग करने में लगती है। मैं खाली बता भर दूं कि अमुक राज्य में अमुक जगह पर इस प्रकार का कार्यक्रम होना है, तो हमें खाली समय और तिथि देनी पड़ती है, बाकी व्यवस्थाओं में पूरा संगठन लग जाएगा, जिसमें कि हमें किसी बिना अवरोध के वो हमारा कार्यक्रम संपन्न हो, इसको सुनिश्चित किया जाता है। और इसलिए मैं आज पूरे गंगा समग्र से जुड़े हुए लोगों के सामने ही इसके लिए राजनाथ जी का बहुत बहुत मैं अब क्या कहूँ, अभिवादन कहूँ या क्योंकि अभिवादन बहुत औपचारिक शब्द होता है। तो समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या कहूँ कि इतनी छूट जो उन्होंने हमें गंगा अभियान को करने के लिए दी हुई है। इसलिए मैं गंगा माँ से प्रार्थना करूँगी कि उनका, उनके नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी अभी चल रही है तो अभी ही वो घटना घटनी चाहिए कि दिल्ली में, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने और वो बनी हुई सरकार जो नरेंद्र मोदी ने भी कहा अपने गंगा के बारे में अपनी बात उन्होंने स्पष्ट की वाराणसी में जब उनका उद्बोधन हुआ है। हमारी दो तीन बातें हैं जो हमने समझ ली और उसी के साथ मैं एक एक वन लाइनर में बोलूँगी। आज राजनाथ जी को समय की बहुत परेशानी थी। कार्यक्रम पर ही परेशानी थी कि कार्यक्रम हो भी पाएगा कि नहीं, मैं आपको बताऊँ। और अभी भी इतनी परेशानी थी क्योंकि ये समय है चुनाव का। और बाप रे, चुनाव में तो ऐसा दबाव पड़ता है क्योंकि ये जो समय आ जाता है, उस समय पर तो सबको लगता है कि मैं जीत जाऊँगा, मुझे टिकट भर मिलना चाहिए बस। और सारे आर्गुमेंट पर इसी पक्ष में होते हैं। और ऐसे समय पर हम सारे नेताओं के घरों में भीड़ लगती है तो राष्ट्रीय अध्यक्ष के घर की क्या स्थिति बनती होगी? उससे मिलने वाले लोग कितने होते होंगे? बहुत कठिनाई होती है। तो मैं एक एक लाइन में बताऊँगी। मैंने गंगा की एक समस्या देखी। अविरलता में बाधा सबसे बड़ी आई है सैंड माइनिंग से। सैंड माइनिंग नहीं होनी चाहिए, ऐसा नहीं है, लेकिन सैंड माइनिंग साइंटिफिक होनी चाहिए और रिवर फ्रेंडली होनी चाहिए और वो हो सकती है, उसका ड्राफ्ट ठीक से बनाना भर ज़रूरी है। हम सैंड माइनिंग का कभी विरोध नहीं करेंगे, अगर वो नहीं होगी तो भी गंगा को दिक्कत आएगी। दूसरी दिक्कत आई है पावर प्रोजेक्ट। पावर प्रोजेक्ट से दिक्कत बिल्कुल नहीं है, पावर प्रोजेक्ट की डिज़ाइन से दिक्कत आई है। अगर पावर प्रोजेक्ट हो और साथ में ये तय हो जाए कि गंगा की एक धारा बगल से रिवर बेड में अविरल छोड़ दी जाएगी, और अगर वो छोड़ दी जाए, अविरल छोड़ दी जाए और वो छोड़ी जा सकती है। 1916 में जब पहला बाँध बना, अंग्रेजों ने गंगा पे बनाया हरिद्वार में, तो महामना मदन मोहन मालवीय ने उसके लिए विरोध किया। उन्होंने कहा बाँध बनाओ, हम बाँध के विरोधी नहीं हैं, लेकिन आप एक धारा जो है वो रिलेंटलेस छोड़ो, अविरल छोड़ो आप एक धारा, आप पूरी गंगा को मत बांधो। और अंग्रेजों ने एक धारा छोड़ दी जिसको राम गंगा कहते हैं। तो उतनी क्रूड टेक्नोलॉजी जो थी 1916 में, तब इतने बड़े बाँध के होते हुए एक धारा अविरल छोड़ गई, छूट गई। तो आज इतनी सटल टेक्नोलॉजी है, तो अब तो हम बिना किसी परेशानी के बाँध भी बना सकते हैं और एक धारा अविरल छोड़ सकते हैं और वो छोड़ी जा सकती है। इसके लिए रुड़की आईआईटी के लोगों से मेरी बात हुई है, उन्होंने इस विधि के बाँध डिजाइन किए हुए हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि बड़ा मुनाफा बड़ी कंपनियों को उसमें नहीं होगा, उसमें रोजगार ज़्यादा होगा, बिजली का उत्पादन ज़्यादा होगा, लेकिन हाँ बड़ी कंपनियों के बड़े मुनाफे उसमें कुछ जगह पर रुक सकते हैं। जो बाँध बन गए हैं उनको भी तोड़ने की जरूरत नहीं है। अब मेरे आईआईटी कानपुर के एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, उनसे कल ही बैठक हो रही थी और उन्होंने मुझे बताया कि जो बड़े बाँध बन गए हैं आज भी वहां से गंगा की एक धारा अविरल निकाली जा सकती है, और कैसे निकाली जा सकती है इसकी डिज़ाइन उनके पास में तैयार है। इसका मतलब है कि हमारे पास में वो सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं जो हम गंगा को अविरल और निर्मल बनाने में सहायक कर सकते हैं। इसी प्रकार से जो प्रदूषण है गंगा में, दो तरह का इंडस्ट्रीज़ का प्रदूषण, मानव निर्मित गंदगी और दर्शनार्थियों और स्नानार्थियों की गंदगी। <coughs> मैं आपको बताऊँ, दर्शनार्थी और स्नानार्थी बस दो चीज़ों के लिए मान जाएँ, प्लास्टर और पेरिस न छोड़ें, प्लास्टिक न छोड़ें, पॉलिएस्टर न छोड़ें, <coughs> प्लास्टिक के गिलास न छोड़ें। फूल और मिट्टी से गंगा में गंदगी नहीं होती, क्योंकि जो चीज़ अंत में मिट्टी बन जाए वो प्रदूषण नहीं होता, जो चीज़ नष्ट ना हो वो प्रदूषण होता है। प्लास्टिक तो भगवान से वरदान लेके आया है कि ब्रह्मा जी की भी उम्र पूरी हो जाएगी लेकिन उसकी उम्र पूरी नहीं होगी। इसलिए नदियों को, सिर्फ गंगा को नहीं, सारी नदियों को और हिमालय को उससे बचाना है। तो वो तो एक ऐसी चीज़ है जो सामाजिक अभियान से होगी, उसके लिए हमने गंगा चौकियों का फैसला कर लिया है। गंगोत्री से गंगा सागर तक जितनी भी रिहाइश रिहायशी गाँव हैं और शहर हैं, कस्बे हैं, <coughs> वहाँ गंगा चौकियाँ बनेगी, <coughs> लोग गंगा की चौकीदारी करेंगे, उसमें महिला और पुरुष सदस्य होंगे और उसको रोकेंगे। लेकिन जो बड़ी गंदगी है वो इंडस्ट्री की है, चर्म उद्योग की है, <coughs> और मानव निर्मित गंदगी जो घर की जो सीवेज लाइन जो छोड़ी गई है नगर निगमों की, वो है। <coughs> उसके लिए अभी हिमालय से ही आई हूँ, उत्तराखंड से, क्योंकि भाई साहब ने अभी अभी मुझे उत्तराखंड का प्रभार दिया है। <coughs> तो उसका परिणाम है खांसी, भयानक, उसके मारे बोलना मुश्किल पड़ता है। <coughs> कोई बात नहीं, अरविंद केजरीवाल की तो मिट गई मैंने सुना है, लेकिन अभी मेरी नहीं मिट पाई है। <coughs> अरविंद केजरीवाल की अधिकतर चीजें ऐसे ही मिट जानी है बहुत जल्दी। तो जो मैं आपको कह रही थी कि <coughs> उसके लिए ट्रीटमेंट प्लांट लगे। मेरे को एक प्रोफेसर मिले आईआईटी रुड़की के, उनका नाम मैं नहीं ले सकती क्योंकि उनकी अनुमति नहीं है, सरकारी कर्मचारी हैं वो। उनको लेके मैं कल कानपुर जा रही हूँ। उनने पूरी डिजाइन बना ली है कि चर्म उद्योग को शिफ्ट किए बगैर उसकी गंदगी का ट्रीटमेंट हो सकता है। और वो कल मेरे साथ कानपुर में जा रहे हैं, हम चर्म उद्योग के साथ बहुत बड़ी बैठक कर रहे हैं, <coughs> क्योंकि मुझे डर ये था कि एक प्रदर्शन वहाँ शुरू हो जाएगा कि ये लाखों लोगों का एम्प्लॉयमेंट छीनने आ गई हैं। नहीं, गंगा किसी की रोटी नहीं छीन सकती। गंगा तो करोड़ों लोगों को, 45 करोड़ लोगों के रोजगार का साधन है अभी गंगा। एफडीआई उतनी रोटी नहीं दे रही है रिटेल में जितनी अकेली गंगा है जो रोटी दे रही है गरीब लोगों को, बेसहारा लोगों को। वो कैसे दे रही है इसके डिटेल आप अच्छी तरह से समझते हैं, मेलों के जरिए, सिंचाई के जरिए, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज के जरिए, क्योंकि वहाँ की जो एग्रीकल्चर, उस पर जो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज है उसका बेस ही वहाँ की जो जो एग्रीकल्चर है वही उसका बेस है। और इसलिए गंगा बहुत बड़ी रोटी और रोजगार का साधन है। इसलिए मैं हम लोगों को हमेशा बोलती हूँ कि बताओ, हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है। ये तो कोई नहीं कहता ना हम उस देश के वासी हैं जिस देश में एफडीआई बहती है। हम गंगा के उस देश के वासी हैं जहाँ गंगा बहती है और वो हमारे अर्थ धर्म काम मोक्ष का साधन करती है। तो ट्रीटमेंट प्लांट प्रदूषण का निराकरण है। एक माइनिंग की जो सैंड माइनिंग की जो प्रक्रिया है, उसमें थोड़ा ड्राफ्ट में चेंज कर देना, ये सैंड और सारी चीज़ों को हमने तैयार रखा हुआ है। बस हम इंतज़ार कर रहे हैं कि सरकार बने और हमारी सरकार हो और हमारी सरकार इसका अनाउंस करे और हम काम पे लगें। और आपको अगर लग रहा होगा कि हम सरकार का इंतज़ार कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। सरकार होगी तो गंगा का काम होगा और सरकार नहीं होगी तो गंगा का काम होगा, या तो सत्ता के ज़रिए होगा या संघर्ष के ज़रिए होगा। हमने ड्राफ्ट पूरा तैयार कर लिया, डिज़ाइन पूरी तैयार कर ली और राजनाथ जी की ये बात मेरे दिमाग में ऐसी घुस गई कि वो कभी निकल नहीं सकती कि गंगा बचेगी तो देश बचेगा और गंगा नहीं बचेगी तो देश नहीं बचेगा। तो उनको यही नहीं पता था कि जब वो ये बात कह रहे थे तो मुझे अपनी आगे की ज़िंदगी का रोड मैप दे रहे थे। जैसे भाई लोग अपनी बहनों को एक रोड मैप दे देते हैं कि तुमको अब आगे ऐसा करना है, उन्होंने मुझे एक रोड मैप दे दिया और मैं सारी चीज़ें भूल गई हूँ और मुझे एक ही बात याद रहती है कि चाहे मरें चाहे जिएं, गंगा हमें वैसी ही दिखानी है जैसी कि भागीरथ हमको लेकर के दिया था। और यही हमको आने वाली पीढ़ियों के लिए हमारी तरफ से बहुत बड़ा योगदान होगा। और इसलिए आज आदरणीय भाई साहब यहाँ पर आए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। मैं उनको पहली बार मिली थी बम्बई के षणमुखानंद हॉल में, तब वो युवा मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। मैं उस समय पर 24 साल की थी और अपनी पार्टी की प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष थी और मैं युवा मोर्चे की अपने प्रदेश की प्रभारी थी। उस समय पर भाई साहब ने मुझे देखा तो उन्होंने मुझे तुरंत बीजेपी के नेताओं के बीच से उठाया और मुझे कहा, यहाँ क्या कर रही हो, हमारे युवा मोर्चा के लोगों के बीच में चलो। और मैं वहाँ आई और उसके बाद से लेकर के आज तक जब तक मैं भाजपा में रही तब उन्होंने मेरा बहुत सम्मान किया। और आप आश्चर्य करेंगे कि साढ़े पाँच साल जब मैं भाजपा से बाहर रही तो जिस नेता ने मेरी एक एक चीज़ की चिंता की वो राजनाथ सिंह जी थे। मैं भले ही बाहर थी लेकिन अगर मैं कभी उनको एक फ़ोन कर दूं, उस समय वो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, एक मेरे को जब निकाला गया तब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं थे, ये भी मैं आपको बता दूं, वो उसके बाद बने। और मुझे ये कहना अच्छा नहीं लगेगा कि अगर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष होते तो मुझे निकाला नहीं जा सकता था। मुझे निकाला ही इसलिए उसमें जा सका क्योंकि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे नहीं। और उन्होंने बहुत कोशिश की, जब मैं राम रोटी यात्रा पर अयोध्या के लिए निकली तो उन्होंने मुझे रास्ते में भी फ़ोन पर जब हमारी बातें हुई तो उन्होंने मुझे बहुत समझाया। और वो संकोच में ये ना कह पाएँ कि मैं स्वयं अध्यक्ष बनने वाला हूँ, क्योंकि वो बहुत हम्बल माने जाते हैं इस मामले में, तो ये कह ना पाएँ, बस वो मुझे इतना कहें कि तुम जरा दो तीन महीने की गम खा सकती हो क्या, क्या तुम दो तीन महीने अयोध्या से कहीं और जा सकती हो क्या। उन्हें भी शायद याद नहीं होगा कि मुझे वो फ़ोन पर समझाइश देते थे कि दो तीन महीने की गम खा लोगी उमा बहन, तुम इतना कर सकती हो कि अयोध्या तक तो जाओ, लेकिन अयोध्या के बाद जरा दो तीन महीने कहीं आराम करने चली जाओ। और वो ये ना कहे कि बस मुझे अध्यक्ष बन जाने दो, जबकि तय लगभग हो चुका था कि वो अध्यक्ष बनने वाले हैं। अब कुछ योग रहा होगा, साढ़े पाँच साल मुझे बाहर रहना होगा, इसलिए वो स्थितियां बनी और बड़े सम्मान के साथ उन्होंने मुझे लिया, बड़े सम्मान के साथ मेरे को काम दिया और बहुत सम्मान मेरा वो साढ़े पाँच साल में जिस नेता ने रखा है, मैं तो कभी उनका एहसान चुका ही नहीं पाती हूँ। इसलिए मैं उनको हमेशा बोलती हूँ कि आप तो ये बताओ कि मुझे करना क्या है। तो आज मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो गंगा के हमारे कार्यक्रम में यहाँ पर आए हैं और वो हमारे लिए गंगा के इस पूरे अभियान के एक प्रेरक तत्व हैं। मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मैंने सारी बातें आपके सामने रख दी। हम विकास नहीं रोक रहे, हम बिजली का निर्माण नहीं रोक रहे, हम बाँध नहीं रोक रहे। हमारा एक ही कहना है कि बच्चा माँ का दूध पीता है तो माँ और बच्चे दोनों स्वस्थ रहते हैं, लेकिन बच्चा अगर माँ का खून पी जाए तो वो माँ और बच्चे दोनों के लिए विनाश का कारण बनता है। हमें गंगा से बिजली निकालनी, हमें गंगा से सिंचाई निकालनी, लेकिन हमें गंगा के प्राण नहीं लेना है। हमें गंगा को अविरल और निर्मल बनाए रखते हुए ही ये सारे काम करने हैं। ये संकल्प हम यहाँ पर करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सब यहाँ पर उपस्थित हुए और मैं अपनी बात समाप्त करती हूँ। एक बार अपन लोग भारत माता की जय बोलेंगे और एक बार अपन लोग गंगा माता की जय बोलेंगे। बोलिए भारत माता की, गंगा माता की। मैं एक बात और कहूँगी, बस उसके साथ खत्म कर दूंगी कि हर्षवर्धन जी अभी कह रहे थे कि मुझे अच्छे काम मिलते हैं। मैं आपको बताऊं, मुझे यही नहीं पता लगता है कि कोई काम होने वाला है, हो जाता है धोखे से। अयोध्या का आंदोलन हुआ तो मैं लगी थी उसमें, लेकिन उसमें कुछ हो, हो जाने वाला है और ऐसा कुछ होने वाला है, ऐसा कुछ अनुमान नहीं था मेरे को। तो भगवान की इच्छा रहती होगी, ईस का है दो देह बढ़ाई, भगवान स्वयं चुनते होंगे कि इसको ये काम करना है और दूसरा उसका माध्यम बनता होगा। भगवान ने चुना होगा कि मुझे गंगा का काम करना है और तब राजनाथ जी को अध्यक्ष भी बना दिया। तो उन्होंने मेरे को, क्योंकि गंगा उन्हीं ने मेरे को दी, मैं आपको ये कह रही हूँ, जिस दिन मैंने ज्वाइन किया और जब मैंने कहा कि मुझे गंगा के लिए अड़चन ना आ जाए Bjp से, अब अब मैंने कहा मैं पहले आना चाहती थी, लेकिन आज के दिन जब आप कह रहे हो तो अब अड़चन ना आवे, तो उन्होंने कहा कि नहीं बिल्कुल बिल्कुल अड़चन नहीं आएगी, चिंता मत करो। और अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हम सारे काम गंगा के जब करते हैं तो हमें पूरी तरह से एक संरक्षण मिलता रहता है और कहीं कोई दिक्कत नहीं आती है। मुझे लगता है दिक्कत नहीं आएगी। हमने तो मम्मा को कह दिया है कि आए हैं तेरे दर पे तो कुछ करके उठेंगे, या तो गंगा बचेगी या मर के उठेंगे, ये तय किए हुए हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, अपनी बात समाप्त करती हूँ। बोलिए गंगा मैया की।